Hello friends, आज मैं आपके साथ लेके आया हूँ इंटरनेशनल इकोनॉमिक्स का एक और टॉपिक। चैप्टर का नाम है Foreign Exchange और टॉपिक का नाम है Purchasing Power Parity थ्योरी। कुछ लोग इसको Purchasing Power Parity थ्योरी को PPP भी कहते हैं। ये जो Exchange Rate है उसको डिटरमिन करने की एक थ्योरी है। क्या थ्योरी है, लॉन्ग क्वेश्चन के हिसाब से आपको कैसे अटेम्प्ट करनी है, मैंने हूबहू उसी तरीके से लिखी है। इस चैप्टर के सारे लिंक, जो कि Foreign Exchange का चैप्टर है, सारे लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। चलिए शुरू करते हैं। Rate of exchange under inconvertible paper currency is determined by the purchasing power parity theory. Purchasing power parity theory कहती है कि अगर Exchange Rate इस हिसाब से है कि आपके कंट्री में इनकन्वर्टिबल पेपर करेंसी चल रहा है। इनकन्वर्टिबल मतलब अगर हम सेंट्रल बैंक या गवर्नमेंट के पास जाएं और हम कहें हमारे पास इतने लाख की करेंसी पड़ी है, इसके बदले हमें गोल्ड दो, तो वो कहेगी ये कन्वर्टिबल नहीं है, ये पुराने ज़माने में होता था, आजकल नहीं होता। समझ गई बात? तो इनकन्वर्टिबल पेपर करेंसी का मतलब होता है हम उस करेंसी की वैल्यू को गोल्ड में कन्वर्ट नहीं कर सकते। According to this theory, rate of exchange in such countries is determined by the ratio of purchasing power of their respective currencies. मैं आपको छोटा सा एग्जांपल देता हूँ, वो एग्जांपल से आपको हूबहू एक एक लाइन समझ आ जाएगी। जैसे मान लो मैंने सैमसंग का या फिर आईफोन कह देता हूँ, मैंने आईफोन खरीदा, ठीक है। आईफोन का यूएसए में रेट है मान लो वन थाउजेंड डॉलर, ठीक है, और आईफोन का <clears throat> India में जो रेट चल रहा है, मान लो इंडिया में जो रेट चल रहा है आईफोन का, लेट मुझे पता नहीं कितना है, मैं एग्जांपल ले रहा हूँ, अस्सी हज़ार रुपये, ठीक है। तो अब मैं ये कह सकता हूँ कि एक हज़ार डॉलर अस्सी हज़ार रुपये के बराबर है, क्योंकि आईफोन तो सेम ही आ रहा है, समझ गई बात। यहाँ से तीन जीरो, यहाँ से तीन जीरो काटूंगा तो एक डॉलर कितने का हो गया, एक डॉलर हो गया हमारा अस्सी रुपये का। तो निकल गया ना Exchange Rate. तो Purchasing Power Parity थ्योरी क्या कहती है, ये कहती है कि अगर Exchange Rate को पता करना है तो दोनों कंट्रीज में क्या परचेजिंग पावर चल रही है उसके हिसाब से Exchange Rate को पता किया जाना चाहिए, ठीक है। अब थोड़ी शो मारने के लिए किस किस ने ये दी थी, ठीक है। This theory was first of all propounded by John Whitley in 1802. Later on it was elaborated by William Black and David Ricardo. However, credit of, uh, presenting this theory in scientific and more organized manner goes to Swedish economist Gustav Cassel, ठीक है। तो ये थोड़ा सा लिखना पड़ता है पेपर में, दिखावा भी करना है कि भाई किस किस ने क्या क्या दिया, ठीक है। तो ये थोड़ा रट्टे वाला पोर्शन था, ठीक है। According to this theory in countries having inconvertible, फिर से वही चीज़ लिख दी, ठीक है, क्योंकि प्रेजेंटेशन भी तो बनानी है ना, कि इनकन्वर्टिबल स्टैंडर्ड है तो rate of exchange is determined by the ratio of their mutual price levels. इसका मैंने एग्जाम्पल भी दिया है। It is, uh, it is the purchasing power parity of the currencies of these countries that constitute the base for the determining the exchange rate between them. मतलब दोनों की परचेजिंग पावर जो है कंट्री में, उसी के हिसाब से Exchange Rate तय होता है। मैंने एग्जांपल दी है, ऊपर भी आपको दी थी, यहाँ फिर से दे देता हूँ। वन चेयर इन इंडिया चार हज़ार की है, सेम चेयर यूएसए में फिफ्टी डॉलर की है, तो वन डॉलर कितने का हो गया, एटी रुपीज़ का। तो मैंने फोर थाउजेंड ऊपर रखे, फिफ्टी डॉलर नीचे रख के कटवा दिया, तो एक डॉलर पता लग जाएगा ना कितने का है। तो अब in the words of Gustav Cassel, वो क्या कहते थे The rate of exchange between two currencies must stand essentially on the quotient of the internal purchasing power of these countries. मतलब कि अगर दो कंट्रीज़ के बीच में हमने ये देखना है कि क्या Exchange Rate है, तो उन कंट्रीज़ के इंटरनल परचेजिंग पावर, उनके कंट्री में परचेजिंग पावर जो भी चल रही है उनको कंपेयर करके ही पता लगाया जा सकता है। दूसरी डेफिनेशन भी आप लिख सकते हो, according to Kurihara, the theory seeks to explain that under the system of autonomous paper standard, जो ऑटोनॉमस पेपर स्टैंडर्ड है इसको इनकन्वर्टेबल स्टैंडर्ड भी कहते हैं, the external value of currency depends ultimately and essentially on the domestic purchasing power of that currency relative to the to that of other currency, another another currency. तो इन्होंने भी यही बताया कि अगर हमने दो कंट्री के आपस में परचेजिंग पावर देखनी है तो हमें uh, मतलब दो Exchange Rate देखना है तो हमें ये देखना पड़ेगा कि एक कंट्री में क्या परचेजिंग पावर चल रही है और दूसरे कंट्री में उसके मुकाबले कितनी परचेजिंग पावर चल रही है। Purchasing power parity theory can be explained under two versions, absolute version and relative version. तो सबसे पहले absolute version of purchasing power parity, इसमें भी मैं फिर से वही एग्जांपल दूंगा क्योंकि पेपर में प्रेजेंट कैसे करना है मैंने उस हिसाब से लिखा है, तो आपको पॉज कर करके साथ के साथ लिखना पड़ेगा। Under paper currency standard of exchange, standard rate of exchange between two countries is governed by the ratio of internal purchasing power to the respective currency, to their respective currency. मतलब हम रेशो निकालेंगे कि एक कंट्री ने प्राइस इतना था, उस कंट्री में इतनी क्वांटिटी खरीदी, दूसरे कंट्री में प्राइस इतना था, उसमें इतनी क्वांटिटी खरीदी, इनकी जो रेशो है उसी से पता लगेगा, ठीक है। In other words, according to this theory, rate of exchange expresses the relation between internal purchasing power and internal purchasing power of different national currencies. मतलब दो अलग अलग करेंसीज हैं, उनकी इंटरनल जो परचेजिंग पावर चल रही है उसको कंपेयर करके ही पता लगाया जा सकता है। मतलब पूरी थ्योरी में एक ही बात कह रहे हैं, परचेजिंग पावर, परचेजिंग पावर, ठीक है। It will be determined at that level, at the level at which the price level of two currencies, two countries are in the state of parity, ठीक है। तो एग्जाम्पल फिर से वही कि price of one quintal of wheat in India is four thousand और वन क्विंटल वीट जो यूएसए में मिल रही है वो फिफ्टी डॉलर की मिल रही है, तो वन डॉलर फिफ्टी रुपीज़ का आ गया। समझ गई बात। इसको इस फॉर्मूले से भी लिख सकते हैं, price in country A multiply by quantity divided by price in country B multiply by quantity. समझ गई बात। तो इसके हिसाब से भी एक डॉलर अस्सी रुपये का आ रहा है। तो बार बार एक ही एग्जांपल दे दे के दे दे के एक्सप्लेन क्यों कर रहे हैं, क्योंकि जब भी हम ग्रेजुएशन में लॉन्ग क्वेश्चन लिखते हैं, फाइव सिक्स पेजेस भरने होते हैं ना, तो it is an art के आप किस तरीके से फाइव सिक्स पेजेस भरो, ठीक है। The above equation explains that the rate of exchange is determined by the ratio of internal purchasing power of the foreign currency to the internal purchasing power of domestic currency. तो इनमें से एक डोमेस्टिक होगी, एक फॉरेन होगी, उसकी रेशियो आपने निकाल ली। नेक्स्ट आ जाता है relative version of purchasing power parity. Relative version में क्या कहते हैं, according to professor गेस्टव या गस्टव कैसल, जो भी इनकी प्रोनाउंसिएशन है, changes in the rate of exchange can be measured by changes in purchasing power of the currencies of two countries. कि अगर परचेजिंग पावर में चेंजेस आता है तो हम उस परचेजिंग पावर के चेंज के हिसाब से Exchange Rate में भी चेंज कर सकते हैं, तो उसी हिसाब से चेंज हो जाएगा। If the price level of one country changes more than the price level of another country, then the value of its current, uh, its currency will fall in the same ratio in comparison with the currency of other country. एक कंट्री में प्राइस बढ़ गया, दूसरे कंट्री में प्राइस इतना है, जितना परसेंट उसमें प्राइस बढ़ गया उतनी परसेंट उसकी करेंसी की वैल्यू गिर जाएगी। For example, if the exchange rate is one dollar is equal to eighty rupees, the price level in India doubled. अगर इंडिया में डबल हो गया प्राइस लेवल, ठीक है, whereas it remain same in USA, तो क्या होगा, एक डॉलर अब कितने का हो जाएगा, वन सिक्सटी, क्योंकि इंडिया में प्राइसेस डबल हो गए ना, तो रेट ऑफ एक्सचेंज भी डबल हो जाएगा। तो इसमें क्या फॉर्मूला लगाएंगे हम, formula for calculating new rate of exchange is R N, मतलब new rate of exchange, it is equals to capital R मतलब old rate of exchange multiply by price in country A one divided by price in country A. तो ए वन का मतलब है करंट ईयर प्राइस, ठीक है, ए का मतलब है बेस ईयर प्राइस। तो वो इंडेक्स नंबर वाले फॉर्मूले नहीं होते थे, current year divided by base year, और फिर इसका बेस ईयर ऊपर लिख दिया और इसका करंट ईयर नीचे लिख दिया, जो बी कंट्री है, समझ गए बात। तो इस हिसाब से आपने इसके फॉर्मूले लगाने हैं। तो ये जो Purchasing Power Parity थ्योरी है, ओवरऑल कहती क्या है, ये ये कहती है कि भाई दो कंट्री में आपस में जो परचेजिंग पावर होगा उसी के हिसाब से Exchange Rate तय होगा, ठीक है। अब इसकी क्रिटिसिज्म, क्योंकि लॉन्ग क्वेश्चन आएगा तो आपको क्रिटिसिज्म तो लिखनी है ना। There is no direct relationship between price level and exchange rate. कुछ इकोनॉमिस्ट ये मानते हैं कि इस थ्योरी ने उल्ट पुल्ट कर दिया सब कुछ, सब कुछ गलत बताया है, ठीक है। It is wrong to conclude that there is a direct relationship between price level and rate of exchange. That is, any change in purchasing power of the unit of money is immediately followed by the change in rate of exchange. तो ये थ्योरी तो ये कहती है कि अगर किसी भी कंट्री में हल्का सा भी परचेजिंग पावर में चेंजेस आए तो उसी हिसाब से जो परचेजिंग पावर के चेंज होने से Exchange Rate में चेंजेस आ जाएंगे। According to this theory, changes in the purchasing power of one unit of currency of a country are the determinant of changes in the rate of exchange. वही बात जो मैंने बताई। However, in actual life, besides price level, कि प्राइस लेवल को छोड़ के और भी तो कई चीजें ऐसे डालती हैं, जैसे rate of exchange is also influenced by tariffs, कि टैक्सेस कितना लगा रही है एक कंट्री दूसरे कंट्री के ऊपर जो सामान आ रहा है, या स्पेकुलेशन कितना हो रहा है करेंसी के टर्म्स में, या बाहर से कैपिटल फ्लोज कितने आ रहे हैं, बाहर से F I Is F D Is के पैसे कितने आ रहे हैं, इंटरनेशनल इकोनॉमिक चेंजेस जो हो रहे हैं, ट्रेड में जो चेंजेस हो रहे हैं, ये सारे फैक्टर असर डालते हैं, सिर्फ परचेजिंग पावर असर नहीं डालती। तो पहली बुराई तो ये होगी। दूसरा है unreliable base. Purchasing power parity is based on the index of general price level. जो Purchasing Power Parity है ये जनरल प्राइस लेवल को लेके बनाई गई है। जैसे हम इंडेक्स नंबर निकालते हैं ना, इंडेक्स प्राइस इंडेक्स, वो जनरल प्राइस लेवल को देख के निकालते हैं कि ये ये गुड्स कंज्यूम करते हैं, इनका पुराने टाइम का प्राइस ये था, करंट ईयर प्राइस ये था, उसके हिसाब से जनरल प्राइस इंडेक्स पे निकाली गई है। But in reality.
But the reliability, sorry, but the reliability of index number is doubtful. हमें जो प्राइसेस मिल रहे हैं क्या पता वो सही हैं या गलत हैं, क्या पता कुछ कंट्रीज अपने प्राइसेस को मैनिपुलेट कर दे, शो ही ना करे बाहर वाले कंट्रीज को, ताकि उनका Exchange Rate मजबूत रहे। Different countries prepare price index numbers on different basis. समझ गई बात? They differ in selection of base year as well as in composition of commodities. क्या पता वो इंडेक्स नंबर निकालने के लिए जो कमोडिटीज, जैसे आपको क्वेश्चन में आता था एबीसीडी, आटा दाल चावल फलां फलां, तो वो, वो प्राइसेस रख दें, मतलब वो कमोडिटीज ऐड कर दें जिससे उनके जो Exchange Rate है उसको फेवरेबल असर पड़े। समझ गई ना बात? The real rate of exchange can not be known simply on the basis of price index numbers across the different nations. तो जो रियल Exchange Rate निकलेगा वो सिर्फ उन कंट्रीज में जो प्राइसेस चल रहे हैं उनके बेस पे नहीं निकलेगा, क्योंकि इससे तो कोई भी कंट्री इंडेक्स नंबर को निकालने के लिए अपने गुड्स को चेंज कर देगी या फिर बेस प्राइस ईयर कोई और ले लेगी जिससे उसको Exchange Rate को मैनिपुलेट करने में हेल्प हो जाए। समझ के बात, ताकि उसकी करेंसी की वैल्यू बढ़ जाए। Illogical. Economist like Keynes, Harm, Heckscher etcetera consider it an illogical theory. वो नहीं मानते थे इसको, वो कहते क्या परचेजिंग पावर, हर कुछ दिन के बाद तो प्राइसेस चेंज होते रहते हैं। They are of the view that this theory holds good in respect of the prices of such goods as are included in foreign trade. वो ये कहते थे सिर्फ उन्हीं चीज़ों के प्राइसेस को देखना चाहिए परचेजिंग पावर में जिसमें फॉरेन ट्रेड होता है, but it will be illogical to apply on the general price. जिनमें फॉरेन ट्रेड होता है उनके प्राइसेस को तो देख लो, मगर जिनमें फॉरेन ट्रेड होता ही नहीं, ऊपर से प्राइसेस भी स्टेबल नहीं है, तो हर एक चीज़ को मेंटेन रखना डाटा ये काफ़ी ज़्यादा जो है इलॉजिकल सी बात है। Next, it ignores the elasticity of reciprocal demand. Reciprocal demand कितनी रहेगी उसको तो ये थ्योरी टोटली इग्नोर कर देती है। रेसिप्रोकल डिमांड क्या होती है कि एक कंट्री किसी दूसरी कंट्री से सामान खरीद रहा है, उसके बदले उसको क्या दे रहा है। रेसिप्रोकल मतलब उल्टी डिमांड, हमने किसी और कंट्री से कोई सामान लिया उसके बदले हमने क्या दिया, या हमने किसी कंट्री को बाहर एक्सपोर्ट किया उसके बदले क्या इंपोर्ट किए। According to J M Keynes, the theory ignores the elasticity of reciprocal demand. Reciprocal demand तो है मगर इसकी इलास्टिसिटी को भी इग्नोर करती है। इलास्टिसिटी मतलब अगर हमने बाहर से इंपोर्ट किए उसके बदले कितने एक्सपोर्ट बढ़ा सकते हैं, या अगर हमने एक्सपोर्ट कम बढ़ाए तो इंपोर्ट में कितना फर्क पड़ेगा, इनकी इलास्टिसिटी को भी कंसिडर करना चाहिए था। Elasticity of reciprocal demand is a measure of change in demand for exports of a country as a result of change in the prices and income. तो लोगों की प्राइसेस और इनकम के चेंज होने से जो उनके एक्सपोर्ट्स की डिमांड है या इंपोर्ट्स की डिमांड है उस पर जो फ़र्क पड़ता है उसको इलास्टिसिटी ऑफ रेसिप्रोकल डिमांड कहा जाता है। Because of change in the income of the people their demand for foreign goods may also change. अगर लोगों की इनकम चेंज होगी, फॉर एग्जांपल इनकम गिर गई, तो वो बाहर के गुड्स तो खाने बंद कर देंगे। समझ गए ना बात। With the increase in the demand for foreign goods, अगर उनकी इनकम बढ़ जाती है तो वो डिमांड ज़्यादा कर लेंगे फॉरेन गुड्स की। तो जैसे डिमांड फॉर फॉरेन गुड्स बढ़ेगी Exchange Rate तो बढ़ेगा ही ना, क्योंकि हम डॉलर की डिमांड बढ़ा रहे हैं, हमने तो बाहर से मंगवाने हैं सामान। समझ गए बात।
बजाय इसके कि परचेजिंग पावर देखें, रेसिप्रोकल की जो इलास्ट-, रेसिप्रोकल डिमांड की जो इलास्टिसिटी है वो भी देखनी चाहिए थी। It ignores the impact of capital movements. जो बाहर से जो कैपिटल मूवमेंट्स हो रही हैं एफ आई आईज की, एफ डी आईज की, उसको ये इग्नोर कर देता है। This theory ignores the effects of capital movements on the rate of exchange. For example, because of capital movements exchange rate can rise and fall. बाहर से पैसा है, suppose capital flows from India to USA, India से पैसा यूएसए चला गया, as a result the demand for dollar will rise, dollar की डिमांड बढ़ जाएगी जिससे डॉलर का रेट बढ़ जाएगा और वो इंडिया के लिए खराब होगा। Speculation in foreign currencies may also impact the demand and supply and accordingly exchange rate. तो स्पेकुलेशन अगर Exchange Rate पे, मतलब फॉरेन करेंसी की स्पेकुलेशन हो जाएगी, उसके हिसाब से भी मार्केट में डिमांड एंड सप्लाई चेंज हो सकती हैं, जिसकी वजह से Exchange Rate में चेंजेस आ सकते हैं, सिर्फ Purchasing Power Parity से नहीं आएंगे। नेक्स्ट आ जाता है change in the rate of exchange also affects the price level. अभी हम क्या कह रहे थे कि प्राइस लेवल की वजह से Exchange Rate तय होता है, मगर यहाँ पे ये लिखा हुआ कि Exchange Rate के चेंज होने की वजह से प्राइस लेवल तय होता है। जैसे मान लो Exchange Rate डॉलर ऊपर नीचे हो जाता है, पेट्रोल के रेट ऊपर नीचे हो जाते हैं, तो उससे बल्कि डॉलर के चेंज होने से सारे प्राइसेस चेंज हो जाते हैं, वो तो उल्टी थ्योरी है। According to Castle, this theory is based on the assumption that price is the cause and rate of exchange is the effect. ये थ्योरी कहती है कि प्राइस जो है वजह और असर किस पे पड़ेगा, रेट ऑफ एक्सचेंज पे, बट उल्टा होता है। In other words, change in the price level brings about changes in the rate of exchange, which is one sided theory. In reality it is found that if changes in the exchange rate persists, there will be change in the price level as well. अगर Exchange Rate चेंज होता है तो प्राइस लेवल भी चेंज होता है, उल्टा कंसेप्ट भी है, समझ गई बात। It ignores the effect of trade cycles. पूरी थ्योरी ने ये तो बताया नहीं कि बूम, रिसेशन, डिप्रेशन या मार्केट के अप्स एंड डाउन्स होने से भी Exchange Rate में चेंजेस आता है। Purchasing power parity theory holds change in the price level as a sole cause of change in exchange rate. ये कहते हैं कि सिर्फ Exchange Rate में एक ही वजह से चेंज आएगा अगर परचेजिंग पावर में चेंज आया तो। This theory completely ignores the effects of trade cycles और business cycles in the determination of exchange rate. Exchange rate को डिटरमिन करने के लिए ट्रेड साइकिल या बिजनेस साइकिल की तो ये बात ही नहीं करता। लॉन्ग पीरियड थ्योरी, ये पूरी की पूरी थ्योरी लॉन्ग पीरियड है। The theory examines the problem of determination of exchange rate in the context of long run, ignoring the short period changes. तो ये लॉन्ग पीरियड थ्योरी है तो लॉन्ग पीरियड को कंसीडर करती है, शॉर्ट पीरियड को कंसीडर ही नहीं करती। From the practical point of view, any theory relating to the foreign exchange has little relevance if it ignores the short period factors. अगर कोई भी Foreign Exchange की थ्योरी शॉर्ट टर्म फैक्टर्स को डिस्कस नहीं करती, वो थ्योरी अनरियलिस्टिक सी हो जाएगी। In short period, monetary factors are highly volatile and determination of exchange rate between two currencies cannot escape their impact. तो कोई भी मॉनेटरी अथॉरिटी जो है इग्नोर नहीं कर सकती कि शॉर्ट टर्म फ्लक्चुएशन की वजह से जो Exchange Rate में चेंजेस आएंगे, ठीक है।
अब ये सारी थ्योरी का कंक्लूजन क्या है? After going through above discussion, we can conclude that purchasing power parity theory certainly brings out a relationship between exchange rate and purchasing power of a currency unit. एक हमें नई चीज़ उस टाइम पे पता लगी कि Exchange Rate जो है वो Purchasing Power के हिसाब से भी तय होता है। Yet it can not be applied like arithmetic formula. जैसे अर्थमेटिक मीन है हर जगह अप्लाई हो जाता है, मीन का फॉर्मूला हर जगह अप्लाई हो जाता है, वैसे ये हर जगह अप्लाई नहीं हो सकती। ये वन ऑफ द पॉइंट हो सकता है Exchange Rate को डिटरमिन करने का। It only indicates as as to what would be the probable rate of exchange at a given period of time. ये हमें सिर्फ ये बताती है कि प्रोबेबिलिटी ये है कि Exchange Rate इतना होना चाहिए। At the same time, it does not give any guarantee that the said rate of exchange will necessarily remain in force during a given time period. तो ये हमें अंदाज़ा दे देती है कि इतना होना चाहिए, ये हमें गारंटी नहीं देती कि ये exchange rate over the period of time रहेगा या शॉर्ट पीरियड के लिए भी एग्जिस्ट करेगा। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो please like share and subscribe. मैंने उस हिसाब से लिखी है जिस हिसाब से अपने पेपर में अटेम्प्ट करनी है। इस चैप्टर के सारे लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो please like share and subscribe. Take care, bye bye.